कुछ बातों के मतलब हैं, कुछ मतलब की बातें हैं। जब से फ़र्क समझा ज़िंदगी आसान सी हो गई। मैं Jay Uttrani स्वागत करता हूं आपका आपके अपने youtube channel uttraniclasses में। फ्रेंड्स, आज हम integration के 16 वीडियो लेक्चर पे डिस्कस करने वाले हैं। इसमें आज हम proper substitution पे बेस्ड जितने integration के क्वेश्चन होते हैं उस पे डिस्कस करेंगे। तो आज आप जानते हो कि किसी भी वीडियो लेक्चर में मैं चार या पाँच से ज़्यादा क्वेश्चन पे डिस्कस नहीं करता, क्योंकि वीडियो उससे काफ़ी लॉन्ग हो जाता है। तो आज भी हम पांच क्वेश्चन छोटे-छोटे लेंगे और proper substitution से बेस्ड वो क्वेश्चन होंगे, उस पर हम डिस्कस करेंगे। भाई proper substitution का मतलब क्या, जैसे मान लीजिए कि आपको कोई इंटीग्रल दे दिया गया, फॉर एग्जांपल आप ये समझ लो कि आपको इंटीग्रल दे दिया गया x cube sine x power four d x, ठीक है, ये दे दिया गया। अब अगर आप इसमें ये एक्स क्यूब को टी मानो तब सॉल्व करो, है ना, तो आप फंस जाओगे, उस इंटीग्रल की वैल्यू नहीं फाइंड आउट कर पाओगे। प्रॉपर कहने का मतलब कि प्रॉपरली, जैसे अब यहाँ पे एक्स पावर फोर को ही हमको टी मान करके सब्सटीट्यूट करके तब सॉल्व करना पड़ेगा, तब उसकी वैल्यू बहुत ईजिली फाइंड आउट हो जाएगी, ठीक है। इसीलिए proper substitution wording में यूज कर रहा हूँ, क्योंकि जिसको जो मानना है, है ना, अगर उस फॉर्म में आप उसको समझ के नहीं मानते हो तो आप फंस जाओगे, उस इंटीग्रल की वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर पाओगे। और ये पता कैसे चलेगा, ये पता चलेगा आपको आपकी प्रैक्टिस से। इसमें बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। जितने ही क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, उतने ही आप शार्पनेस आती जाएगी आपके क्वेश्चन में, और आप क्वेश्चन को देख के समझ पाओगे कि मुझे कहाँ क्या सब्सटीट्यूट करना है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हो, सोचते हो कि ये टॉपिक मुझे समझ में आ जाए, तो ये इम्पॉसिबल है, ठीक। आप कहीं ना कहीं एग्जाम में गड़बड़ कर दोगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि कहाँ पे क्या सब्सटीट्यूट करना था। पहले हम छोटे-छोटे सिंपल सिंपल क्वेश्चन लेके, है ना, एक दो तीन वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे, फिर हम हार्ड क्वेश्चन की तरफ पढ़ेंगे। पहले क्योंकि हमको समझना होगा चीज़ों को कि कहाँ पे क्या सब्सटीट्यूट करना है, तो इजी से स्टार्ट करते हैं, फिर हार्ड की तरफ चलते हैं, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, integral over x cube sine x to the four d x, ठीक है। मैंने यहाँ पे आपको बताया भी कि आप एक्स पावर फोर को सब्सटीट्यूट करोगे, टी मानोगे, ठीक है। मान लेते हैं let x power four is equal to t, तब क्या आ जाएगा, four x cube d x is equal to d t, ठीक है, ये आ गया। अब क्या करें, अब x cube d x is equal to one upon four d t, ठीक है। अब देखिए हमने यहाँ पे इसको टी माना है, तो मतलब और एक्स क्यूब डी एक्स की वैल्यू क्या आ गई, one by four d t, तो ये हो गया वन बाई फोर, ये हो गया sine ठीक है, ये हो गया आपका टी और ये हो गया डी टी। ठीक है भाई, इंटीग्रल के अंदर कोई कांस्टेंट इंटीग्रल रहने देता है, कहता है भाई बाहर जाओ, तुम्हारा अंदर कोई यूज नहीं है, तो ये बाहर निकल गया। ये क्या हो जाएगा, integral over sine t d t, ये हो गया वन अपॉन फोर। साइन का इंटीग्रल क्या होता है, minus cos t plus c, तो ये हो जाएगा माइनस कॉस टी और ये प्लस सी, तो ये हो गया one by four minus cos t की वैल्यू क्या है, एक्स पावर फोर, तो एक्स पावर फोर यहाँ पे लिख दीजिए प्लस सी, ये आपका आंसर हो गया। आइए समझते हैं क्वेश्चन नंबर सेकेंड। देखिए क्या है, integral over cosec square sine x cos x d x. ठीक है, यहाँ पे भाई मान लेते हैं sine x is equal to t, cos x आप मत माना, कंफ्यूजन हो जाएगी, है ना, थोड़ा गलत हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा cos x d x is equal to d t. अब देखिए ये पूरा डी टी बन गया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, इम्प्लाई दैट ये क्या हो जाएगा, कोसेक स्क्वायर, ये हो गया टी और इस पूरे की जगह पे डी टी। अब भाई कोसेक स्क्वायर टी का इंटीग्रल हमें पता है क्या होता है, माइनस कॉट टी, तो ये हो जाएगा minus cot t plus c minus cot t की वैल्यू क्या है, साइन टी, साइन टी ये एंगल में लिखिएगा ना, और ये प्लस सी, ये इसका आंसर हो गया। आज समझते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखिए क्या है, integral over sine inverse x upon में one minus x square d x. ठीक है, तो भाई अब इसमें क्या करें, अब आप ये जान सकते हो कि अगर साइन इनवर्स टी है ना, सॉरी साइन इनवर्स एक्स को टी माने तो इसका डिफ्रेंसिएशन ही यही होता है, sine inverse x is equal to t मान लें। अब इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होता है, one upon under root one minus x square d x is equal to d t हो गया। कितना सिंपल हो गया, इस पूरे की वैल्यू आप ये डी टी पुट कर दोगे और ये टी में कन्वर्ट हो गया। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, integral over t d t. अब टी का इंटीग्रल, एक्स का इंटीग्रल, एक्स पावर एन का क्या होता है, x power n plus one upon में एन प्लस वन, तो ये टी स्क्वायर अपॉन में टू और प्लस सी हो जाएगा, तो ये वन बाई टू। अब टी की जगह पे क्या है, साइन इनवर्स एक्स, तो ये साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर प्लस सी, ये आंसर हो गया आपका। आज समझते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्या है, integral over sine of tan inverse x upon में one plus x square d x. ठीक है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, टेन इनवर्स एक्स को यहाँ में टी मानना पड़ेगा, tan inverse x is equal to t. ऐसा क्यों, क्योंकि आप देख रहे हो कि टेन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन नीचे वाला one upon one plus x square आ रहा है। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन में one plus x square d x is equal to d t. ठीक है, अब मतलब इस पूरे की वैल्यू डी टी हो गई और ये टी हो गया, तब ये इंटीग्रल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा साइन, इस पूरे को हमने क्या माना है, टी माना है, ठीक है, साइन टी है ना, और इस पूरे की जगह पे डी टी हो गया। भाई साइन टी का इंटीग्रल क्या होता है, माइनस कॉस टी, तो ये हो जाएगा माइनस कॉस टी और ये प्लस सी, एक integrating constant, minus cos t की जगह पे क्या है, टेन इनवर्स एक्स, तो minus cos tan inverse x और ये प्लस सी, ये आपका आंसर हो गया। आज समझते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, जो कि आज के हमारे वीडियो लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है। देखिए इसको सॉल्व करेंगे, क्या है क्वेश्चन, इंटीग्रल हुआ two x tan inverse x square upon में one plus x power four, ठीक है, डी एक्स। मान लेते हैं let tan inverse x square is equal to t. आप ये ध्यान रखा करो कि उसको कुछ मानने से कोई चीज़ कैंसिल हो रही है कि नहीं, ठीक है, इस पे आप फोकस करना सीखो। जैसे अगर आप इसको मानते तब क्या रिजल्ट निकलता है ना, एक दो क्वेश्चन गलत होंगे लेकिन उल्टा पुल्टा करके आपको सीखना है ना, सीखोगे तो उल्टा पुल्टा करोगे तो उससे ज़्यादा सीखोगे आप। फिर आप इसको मानो, फिर आप इसको मानो, देखो अलग अलग मानने से क्या होता है, है ना, कैसे हम और इसको अच्छे तरीके से सॉल्व कर पा रहे हैं, ठीक है। तो ये अब टेन इनवर्स एक्स स्क्वायर, इसका क्या होगा differentiation, one upon one plus tan inverse x का क्या होता है, one upon one plus x square. तो यहाँ पे इस एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर हो गया, और क्योंकि चेन रूल आ रहा है फिर इसका भी हमें करना होगा, तो इसका क्या होगा two x d x is equal to d t, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, अब ये हो जाएगा टू एक्स अपॉन में one plus x power four d x is equal to d t. आप देख सकते हो कि ये पूरा टर्म और ये पूरा टर्म और ये पूरा टर्म, इन तीनों की जगह पे क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, और इस पूरे अकेले को हमने टी मान लिया, तो ये क्या हो जाएगा, ये इंटीग्रल हो जाएगा टी डी टी। कितना सिंपल हो गया। तो ये टी स्क्वायर अपॉन में टू और प्लस सी, तो टी की वैल्यू है क्या जो ये हमने मानी थी, तो ये हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर अपॉन में टू प्लस सी, ठीक है, इंटीग्रेटिंग कॉन्स्टेंट, ये आपका आंसर हो गया। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। जय हिंद।